हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 Math NCERT में अपना जो चैप्टर है 3.6 चल रहा है, ठीक है। मतलब आव्यूह मैट्रिक्स पढ़ा रहा हूं और इसमें Excecise-3.6 है जिसमें परिवर्त आव्यूह है। तो अपन आज जितने भी क्वेश्चन करेंगे परिवर्त आव्यूह से क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पिछले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको समझाया था समसम आव्यूह, ठीक है, और प्रतिकेंद्रज आव्यूह समझाया था, शून्य सम आव्यूह समझाया था, लांबिक आव्यूह समझाया था, विषम सममित आव्यूह समझाया था। तो इनके बारे में आप लोग समझते होंगे और यदि नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन और उसका सॉल्यूशन। छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, फिर धीरे धीरे लेंदी पर पहुंचेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है अपना, आपके पास एक मैट्रिक्स देके रखा है ए बराबर एक दो चार माइनस तीन, तो ए का परिवर्त आपको निकालना है, ठीक है ना। अब परिवर्तन में क्या होता है, रो को कॉलम में और कॉलम को रो में बदल देना है, बस इतना ही तो है, ठीक है। तो चलिए हल करते हैं। आपके पास ए का मान कितना दिया है, तो ए का मान देके रखा है वन टू फोर माइनस थ्री, ठीक है। तो इसका हमको परिवर्तन निकालना है। तो परिवर्तन में क्या होगा, जैसा ये आपके पास रो है, इसको कॉलम में बदल दो तो वन टू हो जाएगा। फिर सेकेंड रो है तो सेकेंड कॉलम में बदल दो फोर माइनस थ्री। दो चार क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और ये आपका आंसर हो गया। तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट। दूसरा क्वेश्चन देखिए, यदि ए बराबर आपके पास एक मैट्रिक्स दे के रखा है तो दिखाइए ए परिवर्त का परिवर्त, मतलब दो बार परिवर्त निकालते हैं तो हमें ए ही प्राप्त होता है, ठीक है ना। मतलब हमने एक आव्यूह हमको दे के रखा है जिसका परिवर्त दो बार निकालेंगे, ठीक है, परिवर्त का परिवर्त, तो हमें वही आव्यूह प्राप्त होगा। तो चलिए हल करते हैं। ए बराबर कितना दिया है, ए बराबर आपके पास है थ्री माइनस टू सेवन है जीरो फाइव एट। अब हमको क्या निकालना है, इसका परिवर्त। चलिए परिवर्त निकाल देते हैं। ए का परिवर्त हमने क्या बताया, रो को कॉलम में बदल दो, मतलब पंक्ति को स्तंभ में, तो स्तंभ बदलेंगे तीन माइनस दो और सात हो जाएगा, जीरो पांच और आठ हो जाएगा। ये हमने क्या कर दिया, तो पंक्ति को स्तंभ में बदल दिया अपन, ठीक है ना। और या ऐसा भी कह सकते हैं स्तंभ को अपन ने पंक्ति में बदल दिया, जैसे ये स्तंभ थे तो इनको हमने पंक्ति में बदल दिया या पंक्ति को स्तंभ में बदल दिए। इसके बाद यहां पर देके रखा है कि दो बार आपको निकालना है। कहने का मतलब ये आपके पास तो ए का जो परिवर्त था ही और इसका भी परिवर्त निकालेंगे, मतलब जो आपके पास ए परिवर्त का है उसका भी परिवर्त निकालते हैं। तो पुनः आप क्या करेंगे, जो स्तंभ है उसको हम किसमें बदल देंगे, पंक्ति में। तो तीन माइनस दो और सात जीरो पांच और आठ। अब देखिए जो आपके पास एक आव्यूह प्राप्त हुआ, क्या ये पुनः ए के बराबर हो गया? जी हाँ, तो प्रूव हो गया, यही सिद्ध करना था, ठीक है, यही सिद्ध करना था। दूसरा क्वेश्चन, अभी देखिए छोटा छोटा क्वेश्चन करा रहा हूं, बेसिक्स से हम क्या करेंगे, हाई पर चलेंगे, इसलिए पहले आप छोटे क्वेश्चन करें, इसके बाद टफ क्वेश्चन करें। तो दूसरा क्वेश्चन भी आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल कुछ भी नहीं है, दो बार हमने केवल परिवर्त निकाला है। अगला क्वेश्चन देखिए, आपके पास है दो मैट्रिक्स ए और बी, है ना, और इसमें आपको सिद्ध करना है ए प्लस टू ए। अब देखिए टी का मतलब होता है ट्रांसपोज यानी परिवर्त, ठीक है ना, परिवर्त आव्यूह, मतलब हमें ए का परिवर्त आव्यूह भी निकालना है, ठीक है, और माइनस बी, इसके बाद बी को घटाएंगे तो हमें प्राप्त होना चाहिए आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है, तत्समक आव्यूह। क्या प्राप्त होना चाहिए, तत्समक आव्यूह हमको प्रूव करना है, ठीक है। तो चलिए हल करते हैं, जो भी देके रखा है वही को लेकर चलेंगे, मतलब लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलेंगे, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड क्या दे के रखा है, A plus two A transpose, मतलब यहां पर परिवर्त निकालना है, ठीक है, माइनस बी, ये हम लेकर चलते हैं, ठीक है। तो चलिए ए का मान कितना है आपके पास, तो ए का मान है आपके पास चार माइनस सात माइनस आठ और तीन, ठीक है, प्लस है दो तो दो कर दीजिए। फिर ए का हमें परिवर्तन निकालना, पहले ए का मान रखो चार माइनस सात माइनस आठ और तीन, इसका हमको क्या निकालना, परिवर्त, तो अभी हमने टी ही कर लिया, ठीक है, टी कर लिया। इसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर माइनस है, देखिए माइनस है तो माइनस रहने दें। इसके बाद बी है तो बी का मान कितना है, ग्यारह माइनस तेईस, ठीक है, और फिर माइनस बाईस और आठ, ये हो गया। इतना क्लियर। अगले स्टेप पे क्या करेंगे कि इसका हम परिवर्त निकालेंगे, इसका क्या करेंगे, परिवर्त निकालेंगे। तो चलिए परिवर्त निकाल देते हैं। तो यहाँ पर चार है और माइनस सात है, माइनस आठ है और तीन है, इसको हमने कुछ चेंज नहीं किया, ये आपके पास आप भी सेम का सेम है। टू है तो टू रहने दें। अब परिवर्त निकालते समय क्या ध्यान देना पड़ता है, जो आपका पंक्ति है उसको अपन क्या करेंगे, इस स्तंभ में बदलेंगे, तो ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा माइनस सात, ठीक है, और ये हो जाएगा माइनस आठ और ये हो जाएगा तीन। ये अपना जो ट्रांसपोज था ना, परिवर्त था, वो अपना चेंज हो चुका है। अब एक काम करिए, जो माइनस है तो अंदर गुणा कर दो, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, माइनस अंदर गुणा कर रहे हैं तो माइनस ग्यारह हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस तेईस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस बाईस हो जाएगा और आठ हो जाएगा। इस प्रकार से ये आपका आव्यूह प्राप्त हो चुका। अब यहाँ पर दो है तो दो का भी अंदर क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो कर दीजिए दो का मल्टीप्लाई, ये चार है माइनस सात है माइनस आठ है तीन है, इसको रहने दें। इसके बाद ये प्लस करिए दो का, तो चार दूनी आठ और आठ दूनी सोलह, सात दूनी चौदह और तीन दूने छह, दो का अंदर हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। इसके बाद प्लस है, अंदर माइनस का हमने मल्टीप्लाई पहले से कर रखा है तो माइनस ग्यारह, तेईस, बाईस, यहाँ पर माइनस होना चाहिए, माइनस का मल्टी तो माइनस आठ हो गया। अब तीनों को ऐड करेंगे, ध्यान दीजिएगा, तीनों को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कितना है, चार है, ठीक है ना, चार है आपके पास, और यहाँ पर कितना है, प्लस आठ, और ये माइनस ग्यारह है, ठीक है। इसके बाद माइनस सात है, और यहाँ पर कितना है, माइनस सोलह है, और यहाँ पर कितना है, प्लस तेईस। इसके बाद यहाँ पर माइनस आठ है, यहाँ पर माइनस चौदह है, और यहाँ पर प्लस बाईस, यहाँ पर तीन है, फिर यहाँ पर छह है, यहाँ पर माइनस आठ है। देखिए आठ चार बारह, आठ चार बारह और बारह में ग्यारह घटाओगे तो एक आएगा, और यहाँ पे आपका जीरो आएगा, यहाँ भी जीरो आएगा, यहाँ भी एक आएगा। और जब विकर्ण में वन वन हो, शेष जो है जीरो हो, तो आपके पास आता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और यही आपको प्रूव करना था, तो प्रूव्ड मतलब सिद्ध हुआ, ठीक है ना। आई लाना था तो आपने आई प्रूव कर दिया, देख सकते हैं कुछ भी टफ नहीं है, है ना। हमें आई लाना था तो अपना जो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चले और राइट हैंड साइड हमारा प्रूफ हो गया, कुछ भी नहीं है, इजी है। तो चले फिर अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए, आपके पास दो मैट्रिक्स हैं ए और बी। हमको करना क्या है कि ए प्लस बी निकाल करके फिर हम क्या करेंगे, परिवर्त निकालेंगे और इसको प्रूव करेंगे, ए और बी दोनों का अलग-अलग परिवर्त निकाल कर ऐड करेंगे, फिर हमारा दोनों बराबर आना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, थोड़ा मैथ्स है तो थोड़ा लेंदी तो होगा ही। तो सबसे पहले करते क्या है, ए का परिवर्त निकालते हैं। तो ए आपके पास कितना है स्टूडेंट, तो ए है आपके पास one two three two minus three minus four four zero zero, ये आपके पास ए है। तो आप यदि इसका परिवर्त निकालना चाहे तो आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए जो पंक्ति है उसको स्तंभ में बदल दो, एक दो तीन हो गया। फिर ये दूसरा पंक्ति है, दूसरा स्तंभ में बदल दो, दो माइनस तीन और माइनस चार, फिर आपके पास हो जाएगा चार जीरो जीरो। तो हमने क्या कर दिया, पंक्ति को स्तंभ में और स्तंभ को हमने पंक्ति में बदल दिया। तो ये हमारा आ चुका है ए का परिवर्त, ठीक है ना, ए का परिवर्त आ चुका है। अब हम क्या करते हैं, बी बराबर जो भी हो उसको लिखते हैं। तो बी बराबर आपके पास कितना है, तो वन जीरो माइनस वन, ठीक है ना, टू वन थ्री और जीरो टू वन, ये आपके पास बी का मान है। तब बी परिवर्त निकाल लेते हैं, तो यहीं पर निकाल लेते हैं, थोड़ा सा इजी है।
निकालिए। हमने क्या कहा था कि पंक्ति को स्तंभ में बदल दो, तो वन जीरो माइनस वन, ठीक है ना, टू वन थ्री और कितना हो जाएगा जीरो टू वन। ये आपका हो गया बी परिवर्त। अब हमको करना क्या है, ए प्लस बी मतलब ए परिवर्त प्लस बी परिवर्त, तो कर दीजिए ए परिवर्त प्लस बी परिवर्त। तो ए परिवर्त का मान कितना है आपके पास, यहां पर देके रखा है one two four two minus three zero three minus four zero, ये हो चुका है। प्लस ऐड करेंगे तो इसको ऐड करेंगे one two zero zero one two minus one three one. चलिए ऐड करते आप लोगों से बनता होगा तो जल्दी से कर देते हैं। एक में एक जोड़ेंगे तो दो आएगा, दो में दो जोड़ेंगे तो चार आएगा, चार में जीरो जोड़ेंगे तो कितना आएगा, चार ही आएगा। दो में जीरो जोड़ेंगे तो दो आएगा, माइनस तीन में एक तो माइनस दो आएगा, जीरो में दो जोड़ोगे तो दो आएगा, ठीक है ना। ध्यान रखिए तीन और माइनस एक कितना हो जाएगा, दो होगा, क्योंकि तीन में घट जाएगा। माइनस चार में प्लस तीन तो माइनस एक हो जाएगा, जीरो धन एक बराबर एक हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका आया ए परिवर्त प्लस बी परिवर्त। इसको हम दे सकते हैं समीकरण एक। देखिए ना, हमें क्या कहलाना, ए प्लस बी का परिवर्त बराबर ए परिवर्त प्लस बी परिवर्त। तो हमारा जो राइट हैंड साइड वो आ चुका है, इतना ही हमारा लेफ्ट हैंड साइड आना चाहिए। तो A plus B, A plus B पहले निकाल लेते हैं, जो भी ए का मान हो उसको रखते हैं और जो भी बी का मान हो उसको रखते हैं और दोनों को करते हैं ऐड। तो ए का मान आपके पास कितना है लिख लेते हैं, one two three one two three two minus three minus four है, फोर जीरो जीरो। इस पे कितना है, वन जीरो माइनस वन है बी का मान, two one three zero two minus one. तो यहां पर माइनस वन है, थोड़ा सा आप लोग यहां पर मैनेज कीजिएगा। जब मैंने बी का मान लिया तो ये माइनस वन नहीं लिया था, यहाँ पे आपको ले लेना है, ठीक है ना, माइनस वन। तो यहां भी कितना हो जाएगा माइनस वन, और जब माइनस वन और जीरो का ऐड होगा तो यहां भी माइनस वन, थोड़ा सा चिन्ह का, ठीक है ना, बदलाव हो जाएगा तो फिर गलत हो जाएगा। चलिए ऐड कर दीजिए स्टूडेंट, एक और एक कितना हो जाएगा दो, दो और जीरो कितना हो जाएगा, दो और जीरो जोड़ोगे तो कितना आएगा, दो ही आएगा। तीन में आप यदि एक घटाओगे तो दो ही आएगा, ठीक है ना। इसके बाद दो और दो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, माइनस तीन और प्लस एक तो आ जाएगा माइनस दो, ठीक। इसके बाद माइनस चार है आपके पास, और यदि इसको हम तीन से जोड़ेंगे तो माइनस एक हो जाएगा। अगले स्टेप में चार और जीरो जोड़ेंगे तो चार ही आएगा, जीरो में दो जोड़ेंगे तो दो ही आएगा, जीरो में माइनस एक जोड़ेंगे तो माइनस एक ही आएगा।
ये आपके पास आया ए प्लस बी का मान, ए प्लस बी का मान अभी आया है। अब यदि हम ए प्लस बी का परिवर्त निकालें, ए प्लस बी का परिवर्त, तो क्या करेंगे, जो आपके पास पंक्ति है उसको स्तंभ में बदलेंगे, तो दो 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 हो जाएगा। यहां पर कितना है, चार माइनस दो माइनस एक, तीसरा क्या है, चार दो माइनस एक, ये हो चुका है और इसको दे दें समीकरण दो। अब देखिए जो भी समीकरण एक में आपका ये मैट्रिक्स आया है वो भी समीकरण एक के बराबर है, मतलब समीकरण दो और एक दोनों बराबर हैं। तो जब आपके जो मैट्रिक्स दोनों के बराबर हैं तब हम कह सकते हैं ना समीकरण एक और दो से, समीकरण एक व दो से क्या कह सकते हैं, ए प्लस बी का जो परिवर्त है वो ए के परिवर्त प्लस बी के परिवर्त के बराबर है। यही हमको सिद्ध करना था तो प्रूव्ड हो गया, ठीक है ना, प्रूव हो गया तो प्रूव्ड कर दिया अपन ने। देखिए बड़ा ही सिंपल ईजी है, क्रम से आपको करते चलना है, कुछ भी नहीं है। और मैंने धैर्य नहीं खोया तो आसानी से आंसर आ गया। चिन्ह में कभी भी यदि थोड़ा सा गलत हो जाएगा तो आपका पूरा सवाल गलत कहलाएगा, ध्यान दीजिएगा। फिर चेक करने के ऊपर है कि टीचर मेथड का कितना नंबर दे रहा है, ठीक है। कई लोगों को कहना रहता है कि सर मैथ के, तो मैं आपको यदि कह दूं कि मैथ्स के बिल्कुल नंबर नहीं कटते, बट कब, जब आपके मेथड सही होने चाहिए और आंसर भी सही आना चाहिए। बीच में यदि थोड़ा बहुत भी मिस्टेक है तो भी नंबर मिल जाते हैं, लेकिन यदि आप कहीं पे प्लस के जगह माइनस लगा के पूरा सॉल्व कर दिए, लास्ट में आपका आंसर गलत आ गया, तो फिर टीचर के ऊपर डिपेंड करता है कि टीचर उस पर कितना नंबर देना चाहता है। ऐसा नहीं कि जीरो दे देगा, मेथड का एक नंबर आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है। फार्मूले लगाए तो उसके भी नंबर मिलेंगे। यदि आप सेम क्वेश्चन है और आपने प्लस माइनस करके आंसर भी गलत लाया तो फिर आपको नंबर बहुत ही कम मिलता है। इसलिए आप लोगों को विधिवत हल करना, ठीक है ना, प्लस माइनस का विशेष रूप से ध्यान देना। तो चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। तो क्वेश्चन है आपके पास, यहां पर देखें ए परिवर्त दे के रखा है, ठीक है ना, ये परिवर्त है, मतलब ए का जो ट्रांसपोज है पहले से दे के रखा है और हमें यहां पर ए लाना है। तो जब हम क्या करते हैं कि जो परिवर्त है यदि इसका एक बार और परिवर्त कर दें, हमने आपको स्टार्ट पे ही समझाया था कि जब ए का भी उसका दो बार लगातार परिवर्त होता है तो वह पुनः अपने मूल अवस्था पे आ जाता है। तो मतलब एक बार परिवर्तन दे के रखा है, एक बार और परिवर्त कर देंगे तो हमारे पास ए आ जाएगा। क्लियर है ना। इसके बाद बी दे के रखा है तो यहाँ पर बी में दो का मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों को ऐड करेंगे, इसके बाद पुनः परिवर्तन निकालेंगे। तो हल करते हैं, तो पहले तो अपन ए निकाल लेते हैं, क्या ए, तो आपके पास ए परिवर्त का मान दे के रखा है, कितना है, minus two three one two, ये आपके पास दे के रखा है।
ठीक है ना, इतना क्लियर है। अब हम यदि इसका एक बार और परिवर्त निकाल देते हैं तो आपके पास आ जाएगा माइनस टू थ्री वन टू। करना क्या है कि जो पंक्ति है उसको हमने स्तंभ में बदल दिया, ये पंक्ति है दूसरे स्तंभ में बदल दिया। दो चीजें क्लियर हो गया। अब हमको निकालना है ए प्लस टू बी, तो कर देते हैं A plus two B. A का मान कितना आपके पास माइनस टू वन थ्री टू। फिर करेंगे क्या, टू का मल्टीप्लाई करेंगे किसमें, बी में। बी कितना minus one zero one two, ये आपके पास हो चुका है बी का मान। मल्टीप्लाई कर दीजिए फटाफट, माइनस टू वन थ्री टू इसको रहने दीजिए, अंदर इसका मल्टी दो एक कम दो हो जाएगा माइनस दो, और जीरो से गुणा होगा तो जीरो ही रहेगा, दो एक कम दो और दो दूना चार। इतना क्लियर स्टूडेंट, इतना तो समझ ही गए होंगे, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब करना क्या है आपको, ये प्लस है तो ऐड करेंगे, माइनस दो माइनस दो कितना होता है माइनस चार, एक धन जीरो बराबर कितना होता है एक, ठीक है, और तीन दो कितना होता है पांच, और चार दो छह। ये आपके पास आ चुका है ए प्लस टू बी का मान, ए प्लस टू बी आया है। अब हमको क्या निकालना है, इसका परिवर्त, इसका परिवर्त निकालना है और आपका आंसर आ जाएगा ए प्लस टू बी, और इसका क्या निकालना, परिवर्त। तो परिवर्त निकालना है तो आपके पास ये पंक्ति है, उसको स्तंभ में बदल दो तो माइनस चार एक और कितना हो जाएगा पांच और छह, ये आपका आ चुका है आंसर। ठीक है, मान निकालने के लिए पूछा था तो ध्यान रहे आपको, यदि आपके पास परिवर्त भी दे के रखे, परिवर्त भी दे के रखे तो भी आप है ना उसका आव्यूह निकाल सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको समझाया है कि किसी भी आव्यूह का यदि हम दो बार परिवर्तन निकाल देते हैं तो पुनः अपना मूल स्थिति पर आ जाता है और अब उसका मूल आव्यूह प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार से छोटे बड़े क्वेश्चन लगाकर पांच क्वेश्चन मैंने करा दिए। अब आपसे परिवर्त भी निकालते आने लगा और प्लस माइनस करते भी आता है, दोनों चीज आपसे बनने लगा। अब आप अपने बुक्स को उठाओ, क्वेश्चन पकड़ो और क्वेश्चन को सॉल्व करो। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, इसी प्रकार क्वेश्चन अभी और हम लाएंगे। ठीक है, क्रम से प्लेलिस्ट विजिट कर लो, प्लेलिस्ट में सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। चलते हैं स्टूडेंट, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।